हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, आज की news BSSC ten plus two level को लेके आई है। तो दोस्तों, यह न्यूज़ अभी काफ़ी दिनों से चर्चे में चल रही है। दोस्तों, इसका ऑफिशियल साइट पे भी इसकी परीक्षा के बारे में कुछ जानकारी दी गई है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप वह न्यूज़ नहीं देखे हैं तो आप हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाके वह न्यूज़ भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की न्यूज़ है कि BSSC की परीक्षाएँ सितंबर में होने की संभावना व्यक्त की गई है। तो दोस्तों, क्या है न्यूज़, तो देखते हैं। इंटर स्तरीय परीक्षा में दिव्यांग व महिलाओं के लिए अलग सेंटर। बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC इंटरमीडिएट स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा इस बार काफ़ी कड़ाई से ली जाएगी। इसमें महिला और दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए अलग परीक्षा केंद्र होंगे। इस तरह के परीक्षा केंद्र खोजे जाएंगे जिसमें जिलाधिकारियों को कहा गया है कि इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा पुख्त हो, यानी वह परीक्षा केंद्र सख्त हो। इसके लिए मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से सभी जिलाधिकारियों को गृह सचिव व BSSC के चेयरमैन संजीव कुमार रूबरू हुए हैं। सचिव गृह सचिव ने परीक्षा केंद्र को लेकर जिलाधिकारियों को कई निर्देश दिए हैं। वह परीक्षा के लिए बनाया नियमों और निर्देशों से भी उन्हें अवगत कराया है। इन लोगों ने जिलाधिकारियों को बताया है कि इस बार इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में किसी तरह का कोताही या कोई तरह का गड़बड़ी ना हो। जिलाधिकारियों को बोला गया है कि जिस केंद्र पर अविश्वसनीय या न संदेह हो उसे परीक्षा केंद्र नहीं बनाया जाए। परीक्षा केंद्र केंद्रीय विद्यालय, इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेज भी हो। केंद्र चयन में केंद्र चयन में खास ख्याल रखना है कि वहाँ बेसिक सुविधाएं उपलब्ध हो। आयोग सितंबर के अंत में परीक्षा कराने का लक्ष्य लेकर चल रहा है। अभ्यर्थी को दो घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना है और यही नहीं, पुरुष और महिलाओं अभ्यर्थियों को सौ प्रतिशत जांच के बाद ही उन्हें परीक्षा केंद्र के अंदर घुसने दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस परीक्षा में कुल उन्नीस लाख अभ्यर्थी इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में आवेदन किए हैं। तो निजी स्कूल और कॉलेज के वीक्षकों को दूसरे सेंटर पर भेजा जाएगा, होम सेंटर पर वह काम नहीं करेंगे। तो दोस्तों, बहुत ही जल्द यह जो परीक्षा आपकी लटकी हुई है वह बहुत जल्द होने की संभावना व्यक्त की गई है। तो दोस्तों, आप लोग ये कंफर्म हो जाएं कि यह परीक्षा बहुत जल्द होगी, क्योंकि दोस्तों ये दो तीन मंथ के अंदर में इसकी न्यूज़ हमें हमेशा जानकारी दी जा रही है। तो दोस्तों, इसी तरह आज के लिए बस इतना ही। Thank you watching for video.